नमस्कार साथियो अश्यकी वग्या चैनल में आपका स्वागत है साथियो आज मैं आपको खाद बनाने का एक बड़ा ही अनोखा बहुती सरल सुगम उपाय बताने जा रही हो जिसके अंदर आपको बदवू नहीं आएगी उसमें कीड़े नहीं पड़ेंगे और कम टाइम में ये खाद बनेगा और एक अच्छी क्वालिटी का हमें खाद भी मिलेगा मेहनत इसमें नहीं करनी पड़ेगी जंगल तरीके में हमको khaad बनानी की जरुरत नहीं होती है, दो ही तरहे से हमको khaad भरते हैं तो हमको नसरी तयार करनी होती है तब हम сांब मेन ठोड़े khaad की जरुरत होती है या फिर हमारे पास चोटे ठोट होते हैं बहुत चोटे तो उनके अंदर हमको सेमी डीकंपोस्ट करके खाद डाली होती है तो इतनी ही जरूरत होती है जादा नहीं अगर आपके पास बड़े-बड़े गंबले हैं बड़ी जगे है तो वहां पे तो मल्चिंग के रूप में धीरे-धीरे अपने आप खाद बनता रहता है जैसे के साथ ही आप देख रहे ह है और इसके अंदर एक लिक्विड है और यह आप देख रहे हैं यह खाद यहां पर बिर्कुल तयार हो चुका है यह देखिए भुरवरा खाद यह तयार है अब इसको हम कहीं अच्छे से रख देंगे थोड़ा सा गीली ही इस्तिती में जैसे यह गीलाई है तो यह और भी अच्छे से डीकंपोस्ट हो जाएगा वैसे तो यह हो चुका है यह देखिए यह विर्कुल हो चुका है एक दम भुरवरा यह देखिए तो यह लग भाग 15-20 दिन में यह भुरवरा हो जाता है और बहुत ही यह उच्छ क्वालिटी का यह खाद बन चुका है तो पहले हम इसको खाली करते हैं जैसा कि साथिव आप देख रहे हैं यह खाली हो चुका है आप अपने हिसाब से बड़ा डश्टिमिन भी ले सकते हैं और जैसा भी आपको suitable हो आप उतना बड़ा ले सकते हैं इससे छोटा भी ले सकते हैं तो मैंने देखिए यह यहाँ पर च्छेद कर दिये हैं लगबग वो इसमें होगी अभी भी होगी लेकिन वह जो सदन प्रकरिया होती है उसके बाद साथियों हमें क्या चाहिए जो भी हमारा किचिन वेश्ट है, यह आप किचिन वेश्ट देख रहे हैं, इसको अगर आप सुखा लेते हैं, तो बहुत ही अच्छा है, शुरू से ही कहीं बॉलकॉनी बगेरा में अभी सुखाने का बहुत अच्छा टाइम चल रहा है, जैसा कि मैंने इसको यहाँ पर गई है, यह प्याज है, मटर, यहाँ बहुत कुछ है, अभी बर्सात आई थी, तो इसमें यह यह देखिए, यह भी पतानी क्या है, अब पतानी चल रहा है, क्या है, यह मटर बर्सात आई थी, तो कुछ को यह देखिए, ऐसे ही गल गया है, अब हमको क्या करना है, कि इस प गीले भी रहते हैं तो भी चलेंगे, मैं आपको सभी तरह से बता दूँगी कि इस तरीके से हम खाद बना सकते हैं, आसान तरीके से, तो मैं इसको छोटा कर लेती हूँ, यह मेरा किचिन वेष्ट है और यह मेरा बगिया से निकला हुआ वेष्ट है, यह देखिए, भूसा व यह किचिन वेष्ट और बगिया का जो भी वेष्ट है हमारे पास में था, हमने वो सब इसमें मिक्स कर दिया है, और मिक्स करने के बाद में जो लिक्यूट था हमारे पास में, जैसे यह लिक्यूट है, यह मैं बताऊंगी यह क्या लिक्यूट है, तो यह भी हमने इसके चिंज की परत बनानी है इस तरह से फिर एक इसमें परत मिट्टी की बना देनी है यह बैस आई तो साथियों ये मैंने देखी है तैयार कर लिया है यहां पर मैंने थोड़ी मिट्टी डाल दी है और अब मैं यहां पर ये जो मटका आप देख रहे हैं इसको मैं रखतूंगे आप बढ़ा ले सकते हैं इसको ढख ले इतना बढ़ा ले सकते हैं जैसा आपका पात्र है उस हिसाब से खुब बढ़ा ले सकते हैं मेरे पास में पहले यह छोटा था तो मैंने इतना सा ले रखा था लेकिन यह बहुत छोटा है यह ठीक है अभी इससे और भी बड़ा अगर मेरे को मिलेगा तो यह पूरे को पैक कर ले मैं ऐसा रखूंगी अब होता क्या ऐसा थी हो कि इस मैंसे धीरे धीरे पानी रिस्ता है यहां से द्हम powerful मिठी को गीला करेंगे और हमारी मिठी पूरे में पहली हो यहां पर यहां पर एक आदर्स नमी KimWA के अंदर हमारा यह जो यहां पर यह कच्रा है अच्रानी कौंगी मैं इसको कंचन बोलती हूं तो यह यहां पर इसका विगठन बहुत ही अच्छे से यहां पर होगा यह सात्यों देख़ें यह नग घीला होने लग गया यहां और यह उक्सिजन की उपस्थिती जो क्योंकि बहुत ही उच्छ क्वालिटी का ये खाद होता है अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर ये लिक्विड क्या चीज है तो ये लिक्विड साथियो गौकरपा अमरतम है जिसको मैंने इसको भी गीला कर लिया ता उसी से ये आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और इ शुल्क मिलता है और बाइद वे आपके पास फिलाला भी लोकडाउन का टाइम चल रहा है तो नहीं है तो हमें थोड़े पानी में गोवर गोमूत्र थोड़ा गुड डाल के और उसको दो तीन दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देना है फिर उस लिक्विड को इसमें भर देना है और इसको भी थोड़ा थोड़ा गीला करके सारे को और इस तरह से यूँ ढख देना है तो यह मात्र 15 दिन के अंदर हमारा खाद बनके तयार हो जाता है यह जो इसके यह आप देख रहे हैं छिलके जो भी हमें लिए हैं वो जितने छोटे होंगे वो उतनी जल्दी इसमे खाद बनेगा और इसमें एक चीज का ध्यान रखना है कि हमें जो किचिन वेस्ट है ग्रीन वाला गीला वाला वह पूरा का पूरा वह नहीं लेना है क्योंकि उसके अंदर 90% पानी होता है फिर हम पानी का भी छड़काब करेंगे फिर हम यह पानी भी रख देंगे तो सोच बहुत ही बहतरीन बिना किसी छेड़ चाड़ के यह खाद मतला मेहनत के यह बन जाता है और उत्तम खाद बनता है साथ आठ दिन के बाद में आप इसको एक बार उठा लीजिए इसको और पूरे को अल्ट पल्ट करके बापस इस तरह से इसको लेके भढ़ दीजिए और यह 15-20 दिन के अंदर बहुत ही बहतरीन खाद बन जाएगा कोई बदू नहीं आएगी कोई कीड़ा नहीं यहाँ पर होगा और शांदर खाद आपको मिलेगी और इस तरह से इसे ढखके किसी भी कौने में इसको रखा जा सकता है बीच-बीच में देखते रहे और अगर साथिय तो वीडियो का आप शेयर जरूर किया कीजिए क्योंकि बहुत सारे प्रियोग करने के लिए मुझे कुछ धनकी जरूरत होती है तो अब इस तरह मैं सभी आर्थक मंदी में चल रहे हैं तो एक यूटूब से ही मुझे आशा है कि थोड़ा मुझे खर्चा मिल जाएगा तो मैं जो भी प्रियोग करती हूं प्रियोगों के लिए मुझे थोड़ा सा मेरे को धन मिले तो इसके लिए साथियो आपका बहुत भहुत धन्यवाद आप शेयरिंग करते रहते हैं और भी ज्यादा आप शेयरिंग करेंगे तो मुझे कुछ धन मिलना शुरूर हो जाएगा तो यह बहुत ही अच्छा होगा मुझे कुछ यात्राएं भी करनी है खेती से सम्मंधित तो मैं वह यात्राएं भी कर पाऊंगी तो साथियो बहुत ही अच्छा रहेगा आप लोग शेयरिंग करेंगे तो इसली के साथ नमस्कार धन्यवाद